अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Cut It Short. आज हमने करना है G P S five four zero five का lesson number seven. I don't know कि I guess कि मैंने lecture number five and six upload किया था, मुझे मिल नहीं रहा कि शायद मैंने किया या नहीं किया, so I am confused. So do let me know कि five and six lecture uploaded है या नहीं है। तो अभी हम डिस्कस कर लेते हैं लेसन नंबर सेवन को, जो कि है Theory of Carl Jung। इनकी थियरी थोड़ी सी मिलती जुलती है, क्या कहते हैं उनको, सिगमंड फ्रॉइड से, लेकिन ये नियो फ्रॉइडियन है। इनका एक अलहदा स्कूल ऑफ थॉट है, ये डिसएग्री करते हैं विद फ्रॉइड, इसलिए इनकी आ, सोच को, इनके हम कह सकते हैं इनके काम को Analytical Psychology कहा जाता है। तो आपसे अगर एम सी क्यूज़ में पूछा जाए कि Analytical Psychology से ताल्लुक़ रखने वाले कौन से इंसान हैं, तो वो कार्ल युंग हैं। <coughs> सॉरी, आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलें जी, लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले हमारे पास आता है बायोग्राफिकल स्केच, जिसमें हमें बताया गया है कि कार्ल गुस्टाफ जंग जंग कह लें या युंग कह लें, ये कौन थे। अच्छा, बेसिकली इनकी अर्ली लाइफ ऐसे बताई जाती है कि ये स्विस स्विस से ताल्लुक़ रखने वाले थे ये, और इनका जो है वो इनकी मोस्टली फैमिली ज़्यादा रिलीजियस थी। इनके फादर और इनके एट अंकल्स जो थे वो रिलीजियस बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखते थे। इनकी फैमिली की आपस में कोई ख़ास बनती नहीं थी, हस्बैंड वाइफ की, इनके पेरेंट्स की आपस में लड़ाइयाँ रहती थीं, जिसकी वजह से काफ़ी डिप्रेस थे, आइसोलेटेड रहते थे। तो इन्होंने एक लकड़ी की एक फ़िगर बना ली थी, क्रेव करके, क्रेव करना कहेंगे कि मतलब बनाना ख़ुद से। तो इन्होंने वुडन से एक पर्सनालिटी बना ली, जिसको इन्होंने ब्लैक कोट और ब्लैक पैंट और एक कैप पहना दी थी, जो कि आपसे एम सी क्यूज़ में मे भी पूछ लिया जाए तो आपको पता होना चाहिए कि उन्होंने कैसा उसको ड्रेस किया था। और ये उससे बेसिकली उससे अपनी पर्सनल बातें किया करते थे जब ये बहुत ज़्यादा डिप्रेस हो जाते थे। इनका बिलीव था कि डुअल एस्पेक्ट्स ऑफ पर्सनालिटी का इनका मानना था, और इनका ये मानना था कि ये एक, एक दो पर्सनालिटीज़ जी रहे हैं, एक वो बच्चा जो स्कूल जाता है और एक वो सौ साल बड़ा इंसान, उस बच्चे से सौ साल बड़ा इंसान जो कि बहुत ज़्यादा मेच्योर है, जो इस कमरे में इस वुडन टॉय के साथ बात करता है। तो दे आर टू पर्सनालिटीज़। ये फ्रॉइड के बहुत बड़े फ़ैन थे। 1900 में इन्होंने पढ़ी थी इनकी book the interpretation of dreams, और ये उनके बहुत बड़े फ़ैन हो गए, उनसे इनकी ख़त ख़ताबत शुरू हो गई। तो आपको पता होना चाहिए कि इन्होंने उनकी कौन सी बुक पढ़ी थी एम सी क्यूज़ के हवाले से। अच्छा जी, उसके बाद ये इनके फ़ैन हो गए। इन्होंने उन्हें कहा कि जी हाँ, मैं आपसे मिलना चाहता हूँ। तो सिगमंड फ्रॉइड ने इन्हें बुला लिया, इनसे मुलाकातें हुई। ये इनको जो है वो सिगमंड फ्रॉइड ने साइको एनालिटिक सोसाइटी का प्रेसिडेंट भी बना दिया और इनके बड़े अच्छे रिलेशनशिप्स चल रहे थे। लेकिन फिर क्या हुआ कि जब युंग ने थोड़ा सा रियलाइज़ किया कि फ्रॉइड की थियरी में थोड़े से इश्यूज़ हैं, उनका जो एक्स्ट्रा एम्फेसिस है ऑन सेक्स, ऑन आप कह सकते हैं कि जो चाइल्डहुड इवेंट्स और अनकॉन्शियस, वो बहुत ज़्यादा है। और इनका ये मानना था कि ये जहाँ अपनी थियरी प्रेजेंट करने जा रहे हैं, अमेरिका जा रहे थे वो, तो वहाँ पर इनकी थियरी को पसंद नहीं किया जाएगा। तो इन्होंने एज अ फ्रेंड उनको एक सिंसियर एडवाइस दी कि आप अपनी थियरी में थोड़े से चेंजेस कर लें, जिस पर फ्रॉइड काफ़ी नाराज़ हो गए और उन्होंने इनसे बातचीत करनी छोड़ दी और दूरी इख्तियार कर ली। हुआ ये कि बाद में अमेरिकन को वाकई ही फ़्रॉइड की बातें इतनी कुछ ख़ास समझ नहीं आई और उनकी बातों को उन्होंने कहा कि जी आपने ओवर एम्फसाइज़ किया हुआ है, वही सेम बात अमेरिकन ने कर दी जो कि युंग कर रहे थे। तो फ्रॉइड को मज़ीद गुस्सा आ गया और उन्होंने बिल्कुल ही बातचीत ख़त्म कर दी क्या कहते हैं युंग से, जिसकी वजह से इनको पनिशमेंट के तौर पर प्रेसिडेंटशिप जो थी इनके पास साइकोएनालिटिकल ग्रुप की, उससे हटा दिया गया और वहाँ पर एडलर को अपॉइंट कर लिया गया। तो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो हाईलाइट मैंने किए हुए हैं इनकी बायोग्राफी से, ज़्यादा टेंशन इनकी बायोग्राफी की नहीं लेनी। अब हम देख लेते हैं कि इनकी थियरी के कौन से कॉन्सेप्ट्स हैं। पहली बात है इन्होंने की है लिबिडो की। लिबिडो होती है जी इज़ अ एनर्जी। ये टर्म स्टार्ट की थी सिगमंड फ्रॉइड ने लिबिडो की, और इनके मुताबिक libido is a sex energy, is an aggressive is an aggressive energy. लेकिन इन्होंने कहा कि it's not like कि it's only a sex energy और एन एग्रेसिव एनर्जी। आप अपनी डेली लाइफ में जब आप खाते पीते चलते फिरते दौड़ते हैं तो आप वो सारा काम लिबिडो की बेसिस पे कर रहे हैं। लिबिडो आपकी एक बायोलॉजिकल जनरल एनर्जी है जो हर चीज़ में यूज़ होती है। तो इनके डिफरेंस के मुतल्लिक आपको पता होना चाहिए। उसके बाद इक्विवेलेंस का इन्होंने कॉन्सेप्ट दिया जो कि थर्मोडायनामिक्स का लॉ है, जिसके अकॉर्डिंग ये स्टेट किया जाता है कि एनर्जी अपनी एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज करती है, लेकिन अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है वो सेम रहती है, फिक्स्ड रहती है। इसका एग्जांपल उन्होंने इस तरह दी है कि इन्होंने कहा कि हमारी डेली लाइफ में भी ये चीज़ें प्रैक्टिस होती हैं कि हमारी लिबिडो जो यूज़ हो रही है जब हम कॉन्शियस हैं, जब हम जाग रहे हैं, हम अपने चल फिर रहे हैं, हम सोशलाइज कर रहे हैं, हम और रोज़मर्रा के दिन के काम कर रहे हैं, तो हमारी लिबिडो उसमें भी यूटिलाइज़ हो रही है। और अगर हम सो रहे हैं, हम अपने अनकॉन्शियस में हैं, तो जो हमारे अनकॉन्शियस माइंड में एक्टिविटीज़ और चीज़ें और ख़यालात आते रहते हैं वो भी लिबिडो का ही हिस्सा है और लिबिडो उसमें एनर्जी यूटिलाइज़ कर रहा है। तो एनर्जी क्या हो रही है, कॉन्शियस से अनकॉन्शियस की फॉर्म चेंज कर रही है, लेकिन अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है वो सेम है। फिर इन्होंने कॉन्सेप्ट दिया एंट्रोपी का। एंट्रोपी भी थर्मोडायनामिक्स का ही एक लॉ है। उसके मुताबिक इनका ये कहना है कि हमारी जो साइकी है उसमें ये टेंडेंसी है, उसमें ये काबिलियत है कि वो एनर्जी को इक्वलाइज़ करे। मतलब कि जो हमारी एनर्जी है in unconscious that is equivalent to the energy in conscious. ठीक हो गया जी, मतलब ये दोनों एनर्जीज सेम है अमाउंट में होती हैं और ये दोनों एनर्जीज रिजर्व रहती हैं और इनको इक्वलाइज़ करने की टेंडेंसी हमारी साइकी में मौजूद है कि दोनों की एनर्जीज बिल्कुल इक्वल हों। सही हो गया जी। तीसरा इनका कॉन्सेप्ट है प्रिंसिपल ऑफ ऑपोजिट्स। इसके अकॉर्डिंग ये न्यूटन के लॉ को इन्होंने फॉलो किया। जैसे न्यूटन कहते हैं कि हर एक्शन का एक रिएक्शन होता है ऑपोजिट, इनके अकॉर्डिंग भी आपको का हर चीज़ का एक ऑपोजिट होता है, मतलब कॉन्शियस है तो अनकॉन्शियस है, रैशनल है तो इरेशनल है, इंट्रोवर्ट है तो एक्सट्रोवर्ट है, हर एक चीज़ का एक ऑपोजिट होता है। उसके बाद इन्होंने कंपोनेंट्स ऑफ पर्सनालिटी दिए हैं, like Sigmund Freud. Sigmund Freud ने बात की थी ईगो, सॉरी इड, ईगो और सुपर ईगो की। इन्होंने भी ईगो की बात की है। ईगो इनका सिमिलर है सिगमंड फ्रॉइड से। इन्होंने यही कहा कि जी हाँ जी, ईगो जो है वो रिस्पॉन्सिबल होता है हमारे एवरीडे फंक्शंस के लिए, हमारी एक्टिविटीज़ के लिए। ये नॉर्मल हमारी जो भी कॉन्शियस एक्सपीरियंस है ये वो है, इसमें कोई इतनी साइंस वाली बात नहीं है। मतलब हम जो भी एज अ नॉर्मल पर्सन अपनी डे टू डे लाइफ में कर रहे हैं, that is because of ego. फिर यहाँ पर इन्होंने जिक्र किया जी कॉम्प्लेक्स का। कॉम्प्लेक्स कहते हैं कि किसी युंग ने बताया कि कॉम्प्लेक्स कोई भी आपके डिस्टर्बिंग थॉट्स हो सकते हैं रिलेटेड टू एनी थिंग, ठीक है, किसी भी चीज़ से रिलेटेड जब आपको डिस्टर्बिंग थॉट्स आते हैं दैट इज़ अ कॉम्प्लेक्स। वो आपकी किसी भी बेस पे हो सकता है, आपकी हाइट पर, आपकी एजुकेशन पर, आपकी फ़िज़ीक पर, आपकी किसी भी चीज़ पर जब आपको clusters of emotionally loaded thoughts, मतलब एक ग्रुप ऑफ, एक बहुत ज़्यादा तादाद में जब आपको इमोशनली डिप्रेसिव थॉट्स आते हैं किसी एक चीज़ को लेके, तो इनको हम कॉम्प्लेक्सेस कहते हैं। उसके बाद uh, इन्होंने कॉम्प्लेक्सेस को ओवरकम करने की और काफ़ी ज़्यादा बातें की हैं, लेकिन उनको फ़िलहाल यहाँ डिस्कस नहीं किया हुआ। यहाँ पर इन्होंने एग्जाम्पल में बताया है कि मदर कॉम्प्लेक्स हो सकता है, फादर कॉम्प्लेक्स हो सकता है, पावर मनी कॉम्प्लेक्स, मतलब मनी से रिलेटेड आपके पास पैसे कम हैं, आपके पास पावर कम है, या इवन माँ बाप से भी जो माँ बाप के कॉम्प्लेक्स होते हैं वो भी बच्चों में ट्रैवल करते हैं। उसके बाद हमारे पास बात आती है जी जो टर्म है अगली, that is collective unconsciousness. Collective unconsciousness, unconscious की बात की है सिगमंड फ्रॉइड ने, तो ये कहते हैं कलेक्टिव अनकॉन्शियसनेस। कलेक्टिव अनकॉन्शियसनेस इनके अकॉर्डिंग ये है कि जो हमारे एंसेस्ट्रल, हमारे फोर फादर्स, हमारे पुरखों के जो आ, कह सकते हैं जो एक्सपीरियंसेस हैं, जो मेमोरीज़ हैं, जो थॉट्स हैं, जो स्टोरीज़ हैं, these are all collective unconsciousness, जिसको इन्होंने नाम दिया है आर्किटाइप्स का। लेट सपोज़ कि जैसे हमारे माइंड में जब मदर का नाम आता है, माँ कह लें, वालदा कह लें, मदर कह लें, किसी भी ज़ुबान में जब माँ का लफ्ज़ आता है तो we know कि माँ एक प्यार करने वाली, एक जान छिड़कने वाली एक फ़िगर है और सेक्रीफाइसिंग है, थोड़ी वीक है, इमोशनली वीक है, एक प्यारी सी इमेज हमारे जहन में आती है जब माँ का नाम आता है। इसी तरह जब हम हमें हमारे लिए जब मूवी की बात की जाती है तो ये हमारे जहन में क्या आता है कि हीरो, हीरोइन और एक विलन, मतलब ऐसी चीज़ें जो हमारे माइंड में बिल्ट इन हैं because of our fathers, because of our ancestors, जो चीज़ें हमारे माइंड में बन चुकी हैं, जो हमारी चीज़ में मतलब इसमें आपकी कुछ ट्रेडिशनल ऐसी कहानियाँ जो नस्लों दर नस्लों चली आ रही हैं, कुछ ऐसे इमेजेस जो हमने किसी एक चीज़ के अपने माइंड में बना लिए हैं मतलब हर एक सोसाइटी में हमारे लिहाज से एक वाइज ओल्ड मैन होता है, एक बूढ़ा, समझदार, नसीहतें करने वाला इंसान होता है। उसकी हमारे माइंड में एक अलहदा इमेज है, बच्चों की एक अलहदा इमेज है और ये सारी किस बेसिस पे हैं? क्योंकि हमारे ये फोर फादर्स से एक्सपीरियंसेस से हमारी मेमोरीज़ में चलता आ रहा है। तो इसको आर्किटाइप्स कहा जाता है। अच्छा अब मज़ीद इन्होंने आर्किटाइप्स जो दी हैं वो हैं दो, तीन, चार, पांच आर्किटाइप्स हैं, ठीक है जी। पहले आर्किटाइप है परसोना। परसोना क्या होता है जी? परसोना मास्क को कहते हैं, ग्रीक वर्ड है ये। और इसका मतलब ये होता है कि इंसान ने जो पब्लिक पर्सनालिटी अपनी अपनी रियल पर्सनालिटी से हमने अपनी डिफरेंट एक पब्लिक पर्सनालिटी बनाई होती है that is persona. एक मास्क हमने ऊपर अपने चढ़ाया होता है और दूसरा वो यहाँ पे ये भी मेंशन करते हैं कि परसोना जो होता है वो रियल पर्सन के साथ थोड़ा बहुत क्लोज़र ही होता है, बहुत ऑपोजिट नहीं हो सकता। ज़ाहिर आप एक हद तक ही प्रिटेंड कर सकते हैं। तो ये दोनों एक दूसरे के साथ ऑलमोस्ट रिलेटेड ही होते हैं, तभी एक सही बैलेंस मेंटेन रहता है। सही हो गया, ये हमारे पास होती है पहली आर्किटाइप, ये परसोना है। और परसोना का कॉन्सेप्ट भी हमें अपने फोर फादर्स से ही मिलता है कि हम लोग ये बिलीव करते हैं कि हमें बेशक हम अच्छे नहीं भी हैं, हमें थोड़ा अच्छा लोगों के साथ प्रिटेंड करना चाहिए, ठीक है। Anima क्या है, Animus क्या है, दोनों चीज़ें ऑलमोस्ट एक दूसरे से रिलेटेड हैं, थोड़ी ऑपोजिट है। Anima is like जब female component of male psyche, मतलब जब आदमी औरतों की खसूसियात डेवलप कर लेते हैं। औरतों की खसूसियात डजेंट मीन कि वो लोग उनकी तरह पहनने ओढ़ने लग जाते हैं या सजने संवरने लग जाते हैं। It's not like that, it's like कि उनके अंदर जब उनकी थोड़ी सी हैबिट्स आ जाती हैं, मतलब ये कि अगर औरत जो है वो बहुत केयरिंग है, वो बच्चों को लेकर बहुत पजेसिव है, तो फादर की बेशक एक सख्त और एक आ, हम कह सकते हैं कि एक हार्ड इमेज है, लेकिन उनके अंदर वो एक उनकी वाइफ के साथ क्योंकि वो एक ऑल टाइम उनका कनेक्शन है, तो वो वाइफ वाली थोड़ी सी हैबिट जो है ना वो उनके अंदर वो केयरिंग नेचर वो आ जाती है। वो, वो उनके काम भी जब अगर माँ मौजूद नहीं है तो वालिद भी माँ के फ़राइज़ कभी कभी सर अंजाम दे देते हैं बच्चों के लिए। तो वो जो एक आपके अंदर एक वो माँ की ममता आ जाती है, जिसको हम कहते हैं कि हाँ, इसके अंदर ममता बहुत है, तो it's like कि मेल के अंदर ममता नहीं हो सकती, ज़ाहिर है वो बाप है, पर उसके अंदर वो एक फ़ीमेल कंपोनेंट आ गया है अपनी वुमेन इंटरेक्शन की वजह से, अपनी बीवी के साथ, अपनी वालदा के साथ इंटरेक्शन की वजह से। Next is animus. Animus होता है जी masculine component of the female psyche. Same जैसे कि मर्द के अंदर औरतों की खसूसियात डेवलप हो जाती हैं, इसी तरह अगर मर्द बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है तो एट टाइम्स ये होगा कि औरत बर्दाश्त कर कर के भी एंड पे आकर वो वो आदतें अडॉप्ट कर लेगी, वो भी उस हद तक एग्रेसिव हो जाएगी जिस पे उसका ज़ोर चलेगा।
सेम एज औरतें बाहर जाती हैं, औरतें कमाती हैं, औरतें बाकी काम भी ऐसे करती हैं जो मस्कुलाइन कंपोनेंट्स हैं, जो मर्दों की फितरत से ताल्लुक़ रखते हैं, पर वो वो अंजाम देती हैं। तो हम ये कहेंगे कि फ़ीमेल के अंदर जो है वो थोड़ा सा मस्कुलाइन कंपोनेंट है। शेडो होता है हमारा डी के डार्केस्ट डीपेस्ट पार्ट हमारी साइकी की, जो हमारी एनिमल साइड है, जो हमारी डिस्ट्रक्टिव अगले को तबाह कर देने वाली और मार देने वाली साइड है कि मतलब हम जैसे कहते हैं कि मुझे एक कत्ल माफ़ हो, मैं इसका कर दूँ, मैं ये कर दूँ, मैं वो कर दूँ, वो जो वो हमारे गुस्से का वो एक इवल साइड है जो हमारी, जो हम हर किसी से रिवेंज लेने पर बातों में ही तुलाते हैं, असल में नहीं ले पाते और ना लेते हैं, that is shadow. उसके बाद हम बात करते हैं सेल्फ़ की। सेल्फ़ क्या होती है? सेल्फ़ वो कंपोनेंट है साइकी का जो कोशिश करता है कि persona, anima, animus, shadows, ये सारे जो कंपोनेंट्स हैं ये क्या करें, ये एक साथ रहें, ये इकट्ठे रहें, ठीक है। आ, मतलब अगर आपने कोई शेडो बनाया हुआ है, मतलब आपका जो शैडो डीपेस्ट डार्केस्ट साइड है वो आपकी अंडर कंट्रोल रहे, ऐसा ना हो कि वो आपकी डीपेस्ट डार्केस्ट साइड जो है वो आपको ओवरकम कर ले आपकी बाकी चीज़ों को। अगर आपने कोई मास्क अपना बनाया हुआ है, आपने कोई अपनी एक पब्लिक पर्सनालिटी बनाई हुई है, तो वो भी एक हद तक ही फेक होनी चाहिए। अगर आप मेल हैं तो आप में जो फीमेल कंपोनेंट है वो एक लेवल तक ही होना चाहिए, और अगर आप फीमेल हैं तो आप में मेल कंपोनेंट एक हद तक होना चाहिए। ये सारी चीज़ों को एक सिमेट्री में, एक ऑर्गेनाइज्ड वे में रखना और एक बैलेंस फॉर्म में रखना is self. जब आप ये सारी चीज़ें बैलेंस करके चलते हैं तो आपकी एक ज़ात, आपकी एक सेल्फ़ निखर कर आती है, जिसको सेल्फ़ एक्चुअलाइजेशन कहा जाता है। मतलब जब आप अपनी बेस्ट को समझ जाते हैं, आप अपनी चीज़ों को कंट्रोल करना, आप अपनी पर्सनालिटी को हैंडल करना समझ जाते हैं, that is self actualisation. तो ये आपकी लाइफ का सबसे बड़ा गोल है और आप इसको अचीव कर लेते हैं। I hope कि जी यहाँ तक आपको लेक्चर समझ आ गया होगा। स्टिल एनी क्वेश्चंस है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Do let me know कि फाइव और सिक्स लेक्चर अपलोड हुआ है कि नहीं। आ, मिलेंगे जी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ। टिल then take care, अल्लाह हाफ़िज़।